Hello everyone, welcome back to pharmacy classes. ये pharmaceutics फर्स्ट का पाउडर चैप्टर का लेक्चर नंबर ट्वेल्व है और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं geometric dilutions के इंट्रोडक्शंस के बारे में स्टडी करेंगे। साथ ही ये geometric dilution है, इसके प्रोसेस के बारे में भी स्टडी करेंगे। इसके पिछली वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था ए फ्लोरोसेंस पाउडर के बारे में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आइए अब हम geometric dilutions के बारे में स्टडी करते हैं। ये जो geometric dilutions है, ये मेथड होता है पाउडर ड्रग के मिक्सिंग का। ये जो हमारा geometric dilutions मेथड है, इस मेथड का इस्तेमाल हम तब करेंगे जब जो हमारा ड्रग है, पाउडर ड्रग, ये स्मॉल क्वांटिटी में है और इसको हम अगर ऐड करना चाहते हैं एडिटिव या एक्सिपिएंट्स में, और उस एडिटिव या एक्सिपिएंट्स या फिर डाइल्यूटेंट का जो अमाउंट है वो ज़्यादा है, तो हम geometric dilutions मेथड के द्वारा हम अपने एपीआई एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को ऐड कर सकते हैं अपने डाइल्यूटेंट में। सिंपली हम कह सकते हैं कि ये जो geometric dilutions मेथड है, इस मेथड का इस्तेमाल हम तब करेंगे जब हमारा जो एपीआई है उसका अमाउंट कम हो एवं जो हमारा डाइल्यूटेंट एक्सिपिएंट्स हो इसका अमाउंट ज़्यादा हो, तो इसको मिक्स करने के लिए हम geometric dilutions मेथड का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही ये जो मेथड है geometric dilutions मेथड, इस मेथड से जब हम अपने ड्रग को मिक्स कर रहे हैं, स्मॉल अमाउंट में जो हमारा ड्रग है एपीआई है, इसको जब हम मिक्स कर रहे हैं लार्ज अमाउंट के डाइल्यूटेंट एक्सिपिएंट्स में, तो जो हमारा ड्रग का मिक्सिंग होगा या फिर जो हमारा एपीआई का मिक्सिंग होगा डाइल्यूटेंट में, वो यूनिफॉर्म रूप से होगा, जो कि एक मेजर एडवांटेज है इस मेथड का। तो हम कह सकते हैं कि जो geometric dilutions मेथड होता है, इस मेथड में हमारा जो एपीआई है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, इसका मिक्सिंग यूनिफॉर्म रूप से होता है डाइल्यूटेंट में। साथ ही ये जो geometric dilutions मेथड है मिक्सिंग का पाउडर का, इसका इस्तेमाल हम अपने लैब में भी करते हैं जब जो हमारा एपीआई एवं जो एक्सिपिएंट्स डाइल्यूटेंट जो है इनका कलर सेम रहता है, तो वहाँ पे जो मिक्सिंग का विजुअल साइन है वो एब्सेंट रहता है। तो ऐसे सिचुएशंस में जो हमारा एपीआई एवं जो हमारा डाइल्यूटेंट है इसका अगर कलर सेम हो, तो वहाँ पे हम geometric dilutions मेथड को इस्तेमाल करके अपने मिक्सिंग प्रोसेस को डन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो हमारी मिक्सिंग होगी वो यूनिफॉर्म रूप से होगी geometric dilutions मेथड के थ्रू। आइए अब हम डाइल्यूशंस मेथड की जो मिक्सिंग प्रोसेस है इसको एक एनिमेशंस के थ्रू स्टडी करते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। Geometric dilutions मेथड के द्वारा हम 100 mg पोटेंट ड्रग मतलब 100 mg API को मिक्स करेंगे 900 लैक्टोज में और हमें मिक्सचर प्राप्त होगा 1000 mg का। आइए इस प्रोसेस को देखते हैं। सबसे पहले हम 100 mg अपने पोटेंट ड्रग अर्थात एपीआई को लेंगे एवं 100 mg अपने डाइल्यूटेंट, यहाँ पे हमने लैक्टोज लिया है, 100 mg लैक्टोज के लेंगे और इसको मिक्स करेंगे। इसके मिक्सिंग से हमें 200 mg का मिक्सचर प्राप्त होगा और जैसे ही हमें 200 mg का मिक्सचर प्राप्त होगा, इस 200 mg के मिक्सचर में हम दोबारा से 200 mg का लैक्टोज में ऐड करेंगे, जिसके द्वारा हमें 400 mg का मिक्सचर प्राप्त होगा इन दोनों को ऐड करने से। और ये जो 400 mg का हमें मिक्सचर प्राप्त हुआ है, इसमें हम फर्दर 400 mg का लैक्टोज जो कि डाइल्यूटेंट है इसको ऐड करेंगे, जिससे हमें 800 mg का मिक्सचर प्राप्त हो रहा है। और ये जैसे ही हमें 800 mg का मिक्सचर प्राप्त हो रहा है, इसमें जो रिमेनिंग पोर्शन है हमारे लैक्टोज का, एडिटिव का या एक्सिपिएंट्स को, उसको ऐड करके हम अपने थाउजेंड एम जी के मिक्सचर को तैयार कर लिया। साथ ही ये जो मिक्सिंग का प्रोसेस है, इस मिक्सिंग के प्रोसेस में जो हमारा पाउडर ड्रग था वो वेरी लेस अमाउंट में होने के कारण भी इस पूरे मिक्सचर में उसका जो अमाउंट है वो यूनिफॉर्म रूप से डिस्ट्रीब्यूट है। यही मेजर एडवांटेज है geometric dilution मिक्सिंग का।